हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी वेलकम बैक टो माई शनल मैं हूम रता दोस्तों आज हम बेकार हो चुकी पुरानी सीडी और डीवीडी से बनाने वाले हैं कुछ बहुत ही नया अनोखा और रुपयोगी तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह कुछ पुरानी सीडी और डीवीडी से हैं जो कि बहुत चमझ से घर पर पड़ी हुई हैं और यह खराब हो चुकी हैं तो दोस्तों इसके बाद हम यहाँ पर यह एक्राली कलर ले रहे हैं मैंने यहाँ पर यह orange color लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं और इस पूरी CD जो है इस पर हमने यह orange color जो है वो apply कर दिया है इसके बाद मैंने यहाँ पर यह blue color लिया है और इसको भी पूरी CD पर मैं apply कर दूँगी और फिर हम अच्छे से इसको सुखा देंगे और तीसरा color मैंने यहाँ पर यह वाला लिया है यह pinkish color है और इसको भी मैं ऐसे apply कर दूँगी पूरे CD में ही दोस्तों अभी तक हमने 3 CD में 3 color किये हुए हैं और ऐसे ही 3 color हमें 3 और CD में भी करने हैं यानि की हमें 2 CD में 1 ही color करने हैं जैसे की देखिए यहाँ पर मैंने 2 CD में blue color किया हुआ है 2 CD में orange color किया हुआ है और 2 CD में हमने यह pink वाला color किया हुआ है तो यहाँ पर हमें इस तरीके से इसको paint करके सुखा लेना है इसके बाद दोस्तों जब हमारा paint एक बार सूख जाएगा तो हम इस पर double coat करेंगे क्योंकि यह हम CD पे paint कर रहे हैं तो CD पे paint बहुत अच्छे से एक बार में ही finish आ जाए हम यह नहीं कह सकते इसलिए हम यहाँ पर दो बारा दूसरा coat भी कर रहे हैं तो हम दूसरा coat करके भी इन सभी CDs को अच्छे से सुखा देंगे अभी हमने एक ही तरफ paint किया हुआ है दोस्तों क्योंकि हमें एक ही तरफ के paint की जरुरत है यह दूसरा side बिल्कुल खाली है इस पे हम यह hot glue लगाएंगे और सेम दूसरी CD जो हमने उसी कदर से paint की है उसका बिना paint किया हुआ हिस्सा हम उसके उपर चिपका देंगे यह देखिए तो हमारा जो दोनों तरफ का यह हिस्सा है वो हमें paint किया हुआ मिल गया है और यह जो surface है यह थोड़ा मोटा हो गया इसी तरीके से हम बागी की CD's को भी चिपका देंगे तो जैसे हमने 6 CD's को paint किया था तो हम उसमें से 3 इस तरीके के surface बना लेंगे और glue gun से 2-2 CD को आपस में चिपका देंगे यह देखिए कुछ इस तरीके से तो दोस्तों हमने यहाँ पर 6 CD's से 3 surface तयार किया है जैसा कि आप देख सकते हैं आप चाहें तो इस तरीके से क्वाफी सारे CD का भी उस कर सकते हैं और भी colors इसमें apply कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर देखिए यह white acrylic color लिया है क्योंकि मैंने dark color choose किया है इसी वज़ा से मैंने design बनाने के लिए white acrylic color choose किया है और मैं इस तरीके से एक traditional artwork जो है वो इस पर कर दूँगी और इस तरीके से जो मुझे आसान लगता है उसको मैं apply करूँगी आप भी इस तरीके से अपने लिए जो comfortable हो वो apply कर सकते हैं और इसी तरीके से दोस्तों हमारी यह जो दूसरी वाली CD है blue color की इस पर हम यहाँ पर एक face बनाएंगे और मतलब एक artistic face बनाएंगे कोई real face हमें नहीं बनाना है तो यहाँ पर यह देखे हम यहाँ पर थोड़ी सी आखो जैसा structure बना रहे हैं और इसके बाद यहाँ पर हमने यह बिंदी लगा कर इसको थोड़ा सा decorate कर दिया है और इसके बाद यह इसकी जो eyes जैसा एक structure जो है वो बन गया है तो बस इस तरीके से हमने इस पर paint कर लिया है और इसी तरीके से आप अपने मन का paint CD पर कर सकते हैं इसके बाद मैं तीसरी वाली CD पर भी traditional artwork की कर रही हूँ और यह देखे कुछ इस तरीके का mandala से मिलता जुलता एक artwork है mandala तो नहीं कह सकते लेकिन यह इस तरीके का traditional artwork जो है वो मैं इस पर apply कर रही हूँ और इसके साथ ही हम इस पर यह दूसरी वाली layer बनाएंगे ताक यह थोड़ा सा attractive दिखे और साथ में कुछ dots बना लेंगे जिससे कि यह थोड़ा सा एक बहुत ही अच्छा सा traditional और fine look जो है वो उभर के सामने आएगा और इसके बाद हम फिर से अंदर थोड़े से dots बना लेते हैं और इसके बाद हम finally इसके चारों तरफ एक circle बना देंगे यह देखिए दोस्तों जैसे ही यह एक तरफ का paint सूख चाएगा तो हम जिन CDs में हमने paint किया है उनके पीछे का हिस्सा जो है उस पे भी हम paint कर लेंगे यानि कि दूसरे तरफ भी हम इसी color से paint कर लेंगे तो मैंने यहाँ पर same color लिया है white acrylic और एक बहुत ही simple सी design मैंने draw कर ली है आप भी अपने मन से कुछ भी draw कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे आप इससे अच्छा भी draw कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से हमारा इस वाले CD का काम बिल्कुल complete हो गया है तो हम इसको दूसरे तरफ भी अच्छे तरीके से सुखा लेंगे तो दोस्तों इसी तरीके से बाकी की दो CD पर भी मैंने ये आप देख सकते हैं कि design जो है वो draw कर ली है तो दोस्तों यहाँ पर अब देख सकते हैं कि ये सूख चुका है और अब मैं इस पर वार्निश जो है वो apply कर रहे हूँ ये मैंने spray वार्निश लिया है आप चाहें तो normal वार्निश भी ले सकते हैं और acrylic color के सूखने के बाद आप उपर से हलके brush से इसको लगा सकते हैं जो की वार्निश वुड पर किया जाता है उस वार्निश को भी आप लगा सकते हैं तो मैं दोनों तरब इस पर वार्निश कर लूँगी और इसके बाद इसको सूखने के लिए रख दूँगी तो दोस्तों अब result आपके सामने हैं सूखने के बाद अब हमें मिल चुके हैं यह सुन्दर से tea coasters अब आपके सोफे पे चाय के दाग नहीं लगेंगे और ना ही आपके बिस्तर पर और ना ही आपके table runner पर क्योंकि हमारे पास सुन्दर से tea coasters जो हैं वो बनके ready हो गए हैं और वो भी हमने बिलकुली वेकार cd से बनाये हैं और दोस्तों हमने इसमें दोनों तरफ ही designs पनाई हैं तो हम इसको दोनों तरफ से ही use कर सकते हैं और यह washable है क्योंकि हमने इस पर varnish किया हुआ है तो यह प साथ में bell icon भी दबा दें जिससे हमारे आने वाले वीडियो के notifications भी आपको मिलते रहें फिर मिलते हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार